Your Excellency, Prime Minister Albanese, दोनों देशों के डेलिगेट्स, मेडिया के साथियों, नमस्कार। सबसे पहले तो मैं प्रधान मंत्री Albanese का भारत में उनके पहले स्ट्रेट विजिट पर हारदिक स्वागत करता हूँ। पिछले साल दोनों देशों ने प्रधान मंत्रियों के स्तर पर वार्षिक समीत करने का निर्णे लिया था। और प्रधान मंत्री Albanese की इस यात्रा से इस रंख्रा का शुभारम हो रहा है। भारत में उनका आगमन होली के दिन हुआ और उसके बात हमने मिलकर क्रिकेट के मैदान में पर कुछ समय बिताया। कलर्स, कल्चर और क्रिकेट का यह सेलिबरेशन एक प्रकार से भारत और उस्ट्रेडिया की मित्रता के जोस और उल्लास का उत्तम प्रतीक है। Friends, आज हमने आपसी सहयोग के विभिन पहलुआ पर विस्तार से चर्चा की। सुरक्षा सहयोग हमारी comprehensive strategic partnership का एक महत्पपुन स्तम्भ है। आज हमारे बीच Indo-Pacific शेतर में maritime security और आपसी रक्षा और सुरक्षा सहयोग बढ़ाने पर विस्तार से चर्चा हुई। रक्षा के शेतर में हमने पिछले कुछ सालों में उल्लेक जिए agreements किये हैं जिन में एक दुसरे की सेनाओं के लिए logistics support भी शामील है। हमारी सुरक्षा agencies के बीच भी नियमीत और उपयोगी सुचना का आदान पुदान है और हमने इसे और स्रद्रड करने पर चर्चा की। हमारे युवां सहिनिकों के बीच संपर्क और मित्रता बढ़ाने के लिए हमने जनरल ड्रावत officers exchange program की स्थापना की है जो इसी महिने आरंभ हुआ है। Friends, आज हमने विश्वस्त और मजबूत बैश्विक supply chains के विक्सित करने के लिए आपसी सहियोग पर विचार विमर्ष किया। Renewable Energy दोनों देशों के लिए प्रात्फिक्ता और फोकस का ख्षेतर है और हम clean hydrogen और solar में साथ मिलकर काम कर रहे हैं। पिछले साल लागू हुए ट्रेड एग्रिमेंट एक्ता से दोनों देशों के बीच ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के भैतर अवसर खुले हैं। और हमारी टी में comprehensive economic cooperation agreement पर भी काम कर रही है। Friends, people to people सम्मन्द भारत औस्ट्रेलिया मित्रता का एक प्रमुक आधार है। हमने educational qualifications की परसपर मानेता के लिए एक mechanism पर हस्ताक्षर किये हैं जो हमारे छात्र समुदाय के लिए उप्योगी होंगे। हम mobility agreement पर भी आगे बढ़ रहे हैं। यह छात्रों, कामगारों और professional के लिए लाबदायक होगा। भारतिय प्रवासी अब आस्ट्रेलिया में दूसरा सबसे बड़ा immigrant समुदाय है। यह Indian community आस्ट्रेलिया के समाज और अर्थववस्ता में उलेख निया योगदान दे रहा है। यह खेत का विशह हैं कि पिछले कुछ सब्ताहों से आस्ट्रेलिया में मंदिरों पर हमलों की खबरे नियमित रुप से आ रही है। स्वाबाविक है कि ऐसे समाचार भारत में सभी लोगों को चिंतित करते हैं, हमारे मन को व्यतित करते हैं। हमारी इन भावनाओं और चिंताओं को मैंने प्रधान मंत्री एलबेन जी के समक्ष रखा। और उन्होंने मुझे आस्वस्त किया है कि भारतिय समुदाय की सेप्टी उनके लिए विशेश प्रात्फिकता है। इस विशेपर हमारी टीम्स नियमित संपरक में रहेगी और यथा संभव सहयोग करेगी। फ्रेंड्स प्रधान मंत्ती एलबेनी जी और मैं इस बात पर सहमत है कि हमारे विपक्षिय सम्मन्द वैस्वीक समुदायों, वैस्वीक चुनोतियों से निपटने के लिए और वैस्वीक कल्यान के लिए महत्पपून है। मैंने प्रधान मंत्री एलबेनी जी को भारत की जी ट्विंटी अध्रिश्तागी प्रात्विक्ताओं के बारे में बताया और ऑस्ट्रेलिया के सतत सहयों के लिए उनका आभार भी व्यक्त किया। भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों क्वार के सदस्य हैं और आज हमने इस प्रेट्फरम पर हमारे बीच सहयोग पर भी चर्चा की। इस वर्थ मई में क्वार लीडर समीट के लिए मुझे आमतरित करने के लिए मैं प्रधान मंत्री एल्बेनीजी को धन्यवाद देता हूं। उसके बाद सितंबर में G20 समीट के दोरान प्रधान मंत्री अलबेनीजी का फिर से स्वागत करने से करने का मुझे अउसर मिलेगा और मुझे बहुत खुशी होगी एक बार फिर प्रधान मंत्री अलबेनीजी का भारत में हारदिक स्वागत है मुझे पूरा विश्वात है कि उनकी इस यांत्रा से हमारे समंधों को नई गती और मोमेंटम मिलेगा धन्यवाद